हेलो बच्चों, गुड आफ्टरनून। इस समय दोपहर के दो बज रहे हैं। तो जैसा कि आप लोग पिछले वीडियो में पढ़े थे कि लघुत्तम समापवर्तक कैसे निकालते हैं, उसकी दो विधियों के बारे में, भाग विधि और गुणनखंड विधि। उसमें मैं पहले बताया था कि यहाँ पर जो क्वेश्चन दिया है कि जैसे चौबीस, अड़तालीस, बहत्तर आदि छः, आठ, बारह तीनों से पूर्णतः विभाजित हो जाते हैं। लिखा है कि मतलब जो चौबीस, अड़तालीस, बहत्तर है वो छः से भी, आठ से भी और बारह से भी विभाजित हो जाते हैं, परंतु इस, इनका लासा चौबीस है। अब किसका लासा चौबीस है? छः, आठ, बारह का लासा चौबीस है, है ना। छः, आठ, बारह का लासा चौबीस है। और जब इसका निकालेंगे चौबीस, अड़तालीस, बहत्तर, इसका लासा आएगा एक सौ चौवालीस। ठीक है, तो आज हम लोग पढ़ेंगे महत्तम समापवर्तक के बारे में। किसके बारे में? महत्तम समापवर्तक के बारे में कि महत्तम समापवर्तक कैसे निकाला जाता है। तो देखिए यहाँ पर लिखा है कैसे ज्ञात करें मासा। मासा वही महत्तम समापवर्तक। इसमें भी दो विधि है, भाग विधि और गुणनखंड विधि। तो पहले हम आज आपको पढ़ाएंगे गुणनखंड विधि द्वारा म.स.प कैसे ज्ञात किया जाता है। जैसे यहाँ पर देखिए साधित उदाहरण का क्वेश्चन नंबर पाँच, अट्ठारह सौ बहत्तर, पंद्रह सौ चौरासी तथा तीन सौ छत्तीस का मासा ज्ञात कीजिए। चाहे भाग विधि से लगाइए आप, चाहे गुणनखंड विधि से, आंसर सेम ही आएगा। तो चलिए इसको हम हल करते हैं आपके लिए। तो देखिए क्वेश्चन है आपका पांचवा साधित उदाहरण का, अट्ठारह सौ बहत्तर, पंद्रह सौ चौरासी और तीन सौ छत्तीस का मासा ज्ञात कीजिए। तो पहले आप इसको हम बताएंगे आज गुणनखंड विधि द्वारा मासा कैसे ज्ञात किया जाता है। तो पहले हम क्या करेंगे, अट्ठारह सौ बहत्तर, पंद्रह सौ चौरासी और तीन सौ छत्तीस का अभाज्य गुणनखंड करेंगे। अट्ठारह सौ बहत्तर कामा पंद्रह सौ चौरासी कामा तीन सौ छत्तीस का अभाज्य गुणनखंड। ठीक, तो पहले अठारह सौ बहत्तर का, तो ये अठारह सौ बहत्तर क्या है, सम संख्या है। तो सम संख्या है तो क्या होगा, पहले दो से विभाजित होगा। तो दो का पहाड़ा पढ़ो अट्ठारह से ज़्यादा नहीं, दो नौ अट्ठारह, दो का पहाड़ा पढ़ो सात से ज़्यादा, दो तिहाई छः, अब सात में छः घटाओगे बाकी बचेगा एक, एक दो बारह, दो छः बारह। अभी भी ये सम संख्या तो फिर दो से भाग होगा। तो दो का पहाड़ा पढ़ना नौ से ज़्यादा नहीं जाए तो दो चौक आठ, नौ में से आठ घटाओगे बाकी बचेगा एक, एक तीन तेरह, तो दो छक बारह, बाकी बचा एक, एक छः सोलह, तो दो अठे सोलह हो गया। अभी भी ये सम संख्या तो फिर दो से भाग होगा, तो दो दूनी चार, दो तिहाई छः, दो चौक आठ, अभी सम संख्या है तो फिर दो से भाग होगा।
दो के नम दो दो के नम दो, तीन में से दो घटाओ, बाकी बचा एक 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 चार, चौदह तो दो सते चौदह। अब ये सम, जो एक सौ सत्रह बचा वो सम संख्या हमारा नहीं है तो अभाज्य संख्या दो से ये विभाजित नहीं होगा। तो दो के बाद कौन सी अभाज्य संख्या आती है? तीन आती है। तो देखना है कि एक सौ सत्रह तीन से विभाजित होगी कि नहीं होगी। तो बताए थे कि कोई भी संख्या तीन से विभाजित कब होती है? जब जो संख्या दी हुई है उसको आपस में हम ऐड कर लें, जोड़ लें, तो जो जोड़ने पर प्राप्त होगा अगर वो तीन से विभाजित हो जाए तो समझिए वो संख्या भी तीन से विभाजित हो जाएगा। तो अगर इसको हम वन हंड्रेड सेवनटीन जो एक सौ सत्रह लिखा है इसको अलग अलग जोड़ें तो एक एक दो दो सात नौ, तो नौ तीन से विभाजित हो जाता है, तो एक सौ सत्रह भी तीन से विभाजित हो जाएगा। तो तीन से विभाजित करेंगे हम, भाग करेंगे, तीन का पढ़ पढ़ना है ग्यारह से ज़्यादा ना जाए, तो तीन त्रिक का नौ, ग्यारह में से नौ घटाओ बाकी बचा दो, दो सात सत्ताईस, तो तीन नौ सत्ताईस, ये भी तीन से विभाजित होगा क्योंकि देखो तीन और नौ बारह, तो बारह तीन के पहाड़े में आता है, तो ये भी तीन से विभाजित हो जाएगा। तो तीन एक नम तीन और तीन त्रिक का नौ। अब सीधे ये तेरह, तेरह से विभाजित होगा क्योंकि तीन के बाद आता है पाँच, तो पाँच जो अभाज्य संख्या रहेगी उससे तेरह विभाजित नहीं होता है। पाँच के बाद आता है सात, सात विभाजित नहीं होगा, सात के बाद ग्यारह, ग्यारह से भी तेरह विभाजित नहीं होता है, तो उसके बाद तेरह से ही तेरह विभाजित होगा। अब पंद्रह सौ चौरासी का करते हैं। सम संख्या तो दो से विभाजित करो, दो का पहाड़ा पड़ना है पंद्रह से ज़्यादा नहीं, दो सौ चौदह, बाकी बचा एक, एक आठ अट्ठारह, तो दो नौ अट्ठारह, बाकी बचा कुछ नहीं, बाकी बचा ये चार, तो दो दूनी चार, अभी सम संख्या है, तो दो तिहाई छः, बाकी बचा एक, एक नौ उन्नीस, तो दो नौ अट्ठारह, बाकी बचा एक, एक दो बारह, दो छक बारह। अब दो से करेंगे, सम संख्या भी है, तो दो के नम दो, बाकी बचा एक, एक नौ उन्नीस, तो दो नौ अट्ठारह, बाकी बचा एक, एक छः सोलह, दो अठे सोलह। फिर दो से करेंगे, दो नौ अट्ठारह, हासिल आया एक, एक आठ अट्ठारह, तो दो नौ अट्ठारह। अब ये सम संख्या हमारा नहीं है तो दो से विभाजित नहीं होगा। दो के बाद आभास संख्या आती है तीन, तीन से विभाजित होगा क्योंकि इसको जोड़ेंगे तो नौ नौ अट्ठारह हो जाएगा, तो तीन से करो तो तीन त्रिक का नौ, तीन त्रिक का नौ, फिर तीन से करो ग्यारह बचा। अब ग्यारह जो है तीन से विभाजित नहीं होगा। तीन के बाद आता है आभास संख्या पाँच, तो पाँच से भी ग्यारह विभाजित नहीं होगा। पाँच के बाद आता है आभास संख्या सात, तो सात से भी ग्यारह विभाजित नहीं होगा। सात के बाद आता है आभास संख्या कौन सा, ग्यारह, तो ग्यारह से ग्यारह विभाजित हो जाएगा। अब अगला है तीन सौ छत्तीस, सम संख्या तो दो से विभाजित करो, दो के निम दो, बाकी बचा एक, एक तीन तेरह, तो दो छक बारह, बाकी बचा एक, एक छः सोलह, दो अठे सोलह हो गया। फिर दो से करो, दो अठे सोलह और दो चौक आठ, फिर दो से करो सम संख्या तब दो चौक आठ, दो दूनी चार, सम संख्या तो दो से करो फिर इक्कीस बचेगा। अब इक्कीस सम संख्या नहीं है तो दो के बाद कौन सी संख्या आती है तीन, तो तीन से इक्कीस विभाजित हो जाएगा, तो तीन से भाग करोगे तीन से इक्कीस। अब सात तीन से विभाजित नहीं होगा, तीन तीन के बाद आभास संख्या आती है पाँच तो पाँच भी सात विभाजित नहीं होगा तो सीधे करोगे सात से आप। ये हो गया। अब अट्ठारह सौ बहत्तर का जो आभास गुणनखंड आया, पंद्रह सौ चौरासी का जो अभाज्य गुणनखंड है और तीन सौ छत्तीस का अभाज्य गुणनखंड है, उसको आप लिख लेंगे क्रमबद्ध। अट्ठारह सौ बहत्तर बराबर दो कितनी बार है? एक, दो, तीन, चार। दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, उसके बाद तीन दो बार है, उसके बाद तेरह एक बार है। सॉरी, यहाँ पर थोड़ा गलती हो गया था। तो अट्ठारह सौ बहत्तर का जो अभाज्य गुणनखंड है उसमें दो कितनी बार है? एक, दो, तीन, चार। तो चार बार हम दो को लिखेंगे, उसके बाद तीन दो बार है, तीन को दो बार लिखेंगे, उसके बाद तेरह एक बार है, तेरह एक बार लिख देंगे। ऐसे ही हम पंद्रह सौ चौरासी का अभाज्य गुणनखंड नीचे लिखेंगे और तीन सौ छत्तीस का, इस प्रकार। अब जब लासापा मालूम करते थे अभाज्य गुणनखंड विधि द्वारा, तो पहले हम देखते थे कि जितने लाइन में क्वेश्चन है या जितने लाइन में अभाज्य गुणनखंड लिखते थे, पहले सब लाइन में कॉमन करते थे, उसके बाद उससे कम लाइन में कॉमन करते थे, उसके बाद जो बचता था उसको भी लिख देते थे। लेकिन म.स.प. में ऐसा नहीं है। म.स.प. में ये मान लीजिए तीन लाइन में आप अभाज्य गुणनखंड लिखे हैं तो आप उसी को कॉमन करेंगे जो तीन लाइन में होगा। कहने मतलब ये है कि अगर, अगर दो लाइन में अभाज्य गुणनखंड है तो दो लाइन में कॉमन करो, तीन लाइन में अभाज्य गुणनखंड लिखा है तो तीन लाइन में कॉमन करो, चार लाइन में अभाज्य गुणनखंड लिखा हुआ है तो चार लाइन में चार लाइन में आपको कॉमन करना पड़ेगा। बाकी आप किसी को कॉमन नहीं करोगे। जैसे मान लो तीन लाइन में है तो तीन तीन लाइन में आप कॉमन कर लिए, उसके बाद ये नहीं कि जैसे ये तीन और ये तीन दो लाइन में है तो इसको भी कॉमन कर लो। इसमें म.स.प. जब मालूम मालूम करते हैं तो जितने लाइन में लिखा हुआ है उतने लाइन में कॉमन करना, उससे कम लाइन में आपको कॉमन नहीं करना है, वो सिर्फ लासापा में होता है। तो म.स.प. बराबर म.स.प. बराबर ये दो, ये दो, ये दो कॉमन हो गया, ठीक। मल्टीप्लाई ये दो, ये दो, ये दो भी कॉमन हो गया, फिर मल्टीप्लाई ये दो, ये दो और ये दो कॉमन हो गया, फिर मल्टीप्लाई ये दो, ये दो और ये दो कॉमन हो गया। उसके बाद तीन, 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 ठीक है। प्रत्येक लाइन में जो नंबर रहेगा वही आपका कॉमन होगा। बराबर कितना आ गया? दो दुन्नी चार, चार दुन्नी आठ, आठ दुन्नी सोलह, सोलह तिया अड़तालीस। तो अट्ठारह सौ बहत्तर, पंद्रह सौ चौरासी और तीन सौ छत्तीस का म.स.प. कितना आया? अड़तालीस आया। अब आगे चलते हैं, अब देखते हैं अनुभाग फर्स्ट का क्वेश्चन नंबर सत्रह लिखा अड़तालीस, एक सौ चौवालीस और पाँच सौ छिहत्तर का मासा क्या होगा। अब देखिए क्वेश्चन है सत्रहवा अनुभाग फर्स्ट का, अड़तालीस, एक सौ चौवालीस और पाँच सौ छिहत्तर का मासा क्या होगा। तो इसको हम गुणनखंड गुणनखंड विधि द्वारा ही हल करेंगे। इसके अगले वीडियो में मैं आपको बताऊंगा भाग विधि द्वारा म.स.प. कैसे ज्ञात किया जा सकता है। गुणनखंड सॉरी गलत हो गया, गुणन खंड विधि द्वारा म.स.प। ठीक, तो पहले क्या करेंगे, सबसे पहले जो नंबर है अड़तालीस, एक सौ चौवालीस और पाँच सौ छिहत्तर, उसका निकालेंगे अभाज्य गुणनखंड। अड़तालीस कामा एक सौ चौवालीस और पाँच सौ छिहत्तर का अभाज्य गुणनखंड। तो पहले अड़तालीस का निकालेंगे। अड़तालीस हमारी सम संख्या तो दो से विभाजित होगी, दो दूनी चार, दो चौक आठ, फिर दो से करें, दो के निम्न दो दूनी चार, फिर दो से करें, दो छः बारह, फिर दो से करें, दो तीन छः, फिर तीन से करेंगे एक हो जाएगा। अब एक सौ चौवालीस का ये भी सम संख्या तो दो से दो से विभाजित होगा, तो दो सते चौदह, दो दूनी चार, फिर दो से करो, दो तिहाई छः, बाकी बचा एक, एक दो बारह, दो छः बारह। सम संख्या दो से करो, दो के पार पढ़ो तीन से जाए, दो के निम्न दो, बाकी बचा एक, जो दो आया तीन में से दो घटाएंगे एक बचेगा, एक छः सोलह, दो अठे सोलह, फिर दो से करेंगे नौ बचेगा। अब नौ हमारा सम संख्या नहीं है तो दो के बाद आता है भाग संख्या तीन, तो तीन से विभाजित हो जाएगा, तीन त्रिका नौ, फिर तीन से करेंगे एक आ जाएगा। अब पाँच सौ छिहत्तर का अभाज्य गुणनखंड सम संख्या है तो दो से विभाजित होगा, दो के पढ़ा पढ़ना कि पाँच से ज़्यादा ना जाए, दो दूनी चार, बाकी बचा एक, एक सात सत्रह, दो अठे सोलह, बाकी बचा एक, एक छः सोलह, दो अठे सोलह, फिर दो से करो, दो के निम्न दो, अब आठ है, दो चौका आठ, फिर दो चौका आठ हो गया, फिर दो से करो, दो सते चौदह, दो दूनी चार, सम संख्या अभी भी है तो दो से करो, दो के पार पढ़ो सात से ज़्यादा ना जाए तो दो तीन छः, बाकी बचा एक, एक दो बारह, तो दो छक बारह, अभी सम संख्या तो दो से करो तो दो के निम्न दो, बाकी बचा एक, एक छः सोलह, दो अठे सोलह, फिर दो से करो नौ बचेगा, अब तीन से करो तीन बचेगा, अब तीन से करो एक बचेगा। तो जो भी अड़तालीस, एक सौ चौवालीस और पाँच सौ छिहत्तर का अभाज्य गुणनखंड गुणे के रूप में लिख देंगे। तो अड़तालीस बराबर, इसमें दो कितनी बार है, एक दो तीन चार, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, उसके बाद तीन एक बार है। तो अड़तालीस का अभाज्य गुणनखंड लिख दिया, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे तीन। इसी प्रकार एक सौ चौवालीस और पाँच सौ छिहत्तर के भी नीचे लिख देंगे। ठीक, ये हो गया। अब म.स.प निकालना है तो तीन लाइन में अभाज्य गुणनखंड लिखा है तो तीनों लाइन में कॉमन करना है आपको। तो दो दो और दो, ये तीनों दो कॉमन हो गया, ये तीनों दो एक बार। फिर यहाँ पर दो दो दो, ये तीनों दो कॉमन हो गया, तो इन तीनों दो को एक बार। फिर यहाँ पर दो दो दो, इन तीनों को भी एक बार लिख दो। फिर यहाँ पर दो दो दो, यहाँ पर हो गया कॉमन, दो हो गया। अब उसके बाद देखो तीन तीन, अब इस लाइन में तीन नहीं है। अब ये नहीं कि मतलब एकदम सीधे लाइन में रहे तभी आप कॉमन करना है, आगे पीछे चाहे जहाँ हो, बस ऊपर नीचे लाइन में होना चाहिए तो कॉमन हो जाएगा। ऐसे देखो ये तीन, ये तीन और ये तीन कॉमन हो गया, ठीक है, तीनों लाइन में है ये, तो ये तीन तीन को एक बार। अब ये तीन और ये तीन कॉमन नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर तीन है, यहाँ पर तीन है, लेकिन इस तीन में, इस लाइन में तीन बाहर नहीं बचा और तीन इस लाइन में बाहर नहीं बचा है, तो इस दोनों तीन को कॉमन नहीं करोगे। कॉमन वही होगा जो सब लाइन में हो, ठीक। तो म.स.प बराबर दो दूनी चार, चार दूनी आठ, आठ दूनी सोलह, सोलह तिया अड़तालीस। म.स.प कितना आ गया आपका? म.स.प आ गया आपका अड़तालीस आ गया। अब देखिए अनुभाग फर्स्ट का तीस नंबर सवाल, छः चौदह अट्ठारह छब्बीस का मासा होगा। अब इन सब का मासा निकालना है कि मासा कितना होगा, तो इसको भी हम गुणनखंड विधि द्वारा ही हल करेंगे आज। तो फर्स्ट का तीसरा सवाल है, छः चौदह अट्ठारह छब्बीस का मासा होगा, तो इसको भी हम गुणनखंड विधि द्वारा ही हल करेंगे। तो लिखेंगे यहाँ पर गुणन खंड विधि द्वारा म.स.प, ठीक। तो पहले क्या करेंगे हम, जब अगर गुणनखंड विधि द्वारा म.स.प निकालते हैं तो पहले क्या करेंगे, जो संख्या दी हुई है उसका अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो यहाँ पर लिखेंगे छः कामा चौदह कामा अट्ठारह कामा छब्बीस का अभाज्य गुणनखंड। तो पहले छः का करेंगे, छः सम संख्या तो दो से विभाजित होगा, दो तिया छः, फिर तीन से एक बचा। अब चौदह का करेंगे, दो सते चौदह, अब सात से होगा तो सात करने सात। अट्ठारह का करेंगे तो दो नवा अट्ठारह, अब दो नौ सम संख्या नहीं है तो दो के बाद अभाज्य संख्या आता है तीन, तीन से करेंगे तो तीन त्रिका नौ, फिर तीन से करेंगे एक। अब अगला है छब्बीस, छब्बीस का करेंगे तो सम संख्या दो से करेंगे, दो के नौ दो, दो तिया छः। अब तेरह हमारा सम संख्या नहीं है तो दो से विभाजित नहीं होगा। दो के बाद अभाज्य संख्या आता है तीन, तो तीन से ये विभाजित नहीं होगा। तीन के बाद अभाज्य संख्या आता है पाँच, पाँच से भी नहीं होगा। पाँच के बाद आता है सात, सात से भी नहीं होगा। सात के बाद आता है अभाज्य संख्या ग्यारह, ग्यारह से भी विभाजित तेरह नहीं होगा। ग्यारह के बाद अभाज्य संख्या आता है तेरह, तो तेरह से तेरह विभाजित हो जाएगा, ठीक। तो यहाँ पर अब जिस छः का, चौदह का, अट्ठारह का और छब्बीस का जो अभाज्य गुणनखंड आया उसको हम गुणे के रूप में लिखेंगे। तो छः बराबर क्या आया, दो गुणे तीन, चौदह बराबर दो गुणे सात, चौदह बराबर हो गया दो और सात, यानी दो गुणे सात हो गया। इसी प्रकार अट्ठारह का भी लिख लेंगे, दो गुणे तीन गुणे तीन और छब्बीस लिखेंगे दो गुणे तेरह। अब म.स.प बराबर तो चार लाइन का, चार लाइन में अभाज्य गुणनखंड लिखे हुए हैं तो चारों लाइन में जो कॉमन होगा वही सिर्फ कॉमन होगा, बाकी कोई भी कॉमन नहीं करेंगे। तो दो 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 दो, ये सब पूरे दो कॉमन हो गए आपके, तो यहाँ दो लिख दिए। अब उसके बाद अगर तीन देखा जाए तो तीन सब लाइन में नहीं है, यहाँ पर है और यहाँ पर है, तो सिर्फ दो ही लाइन में है, चार लाइन में एक सब लिखे हुए हैं तो चार लाइन में कॉमन नहीं है, तो सिर्फ म.स.प बराबर कितना आंसर आ गया, दो आ गया। अब उसके बाद अनुभाग फर्स्ट का क्वेश्चन नंबर उनतालीस देखिए, इसमें लिखा है एक सौ चौवालीस कामा एक सौ छब्बीस तथा एक सौ बासठ का मासा निकालिए। तो इसको भी हम अभाज्य गुणनखंड, ओ सॉरी गुणनखंड विधि द्वारा ही हल करेंगे। तो ये क्वेश्चन है, इसका जो सोल्यूशन होगा तो पहले लिखेंगे गुणनखंड विधि द्वारा मासा, ठीक। तो पहले क्या करेंगे, एक सौ चौवालीस, एक सौ छब्बीस और एक सौ बासठ का अभाज्य गुणनखंड मालूम करेंगे। एक सौ चौवालीस कामा एक सौ छब्बीस कामा एक सौ बासठ का अभाज्य गुणनखंड, ठीक है। अब एक सौ चौवालीस का क्या होगा, ये सम संख्या है तो दो से विभाजित हो जाएगा। अब दो के पढ़ पढ़ना है, चौदह से ज़्यादा नहीं है, दो सौ चौदह, दो दूनी चार, दो से करना है, दो तिहाई छः, बाकी बच्चा एक, एक दो बारह, दो छक बारह, फिर दो से करो, दो के नम दो, बाकी बच्चा एक, एक छः सोलह, दो अठे सोलह, फिर दो से करो, दो नौ अट्ठारह, फिर तीन से करो, तीन त्रिका नौ, फिर तीन से करो, एक हो गया। एक सौ छब्बीस का करेंगे, दो से करो, दो छक बारह, दो तिहाई छः, ठीक है, दो छक बारह, बाकी बचा छः, दो दो तिहाई छः। अब तिरसठ हमारा सम संख्या नहीं है तो दो से विभाजित नहीं होगा, तो दो के बाद अब संख्या था तीन। अब देखना तीन से विभाजित होगा कि नहीं होगा, पहले यहाँ नहीं लिखना, पहले देख लो तीन से विभाजित होगा कि नहीं होगा। तो तीन से विभाजित कब होता है, जब संख्याओं का योगफल तीन से विभाजित हो जाए। तो छः और तीन अगर जोड़ दिया जाए तो छः और तीन नौ हो जाएगा, तो नौ तीन से विभाजित हो जाएगा, इसलिए तिरसठ भी तीन से विभाजित हो जाएगा। तो तीन से विभाजित करेंगे, तीन दूनी छः, बाकी बचा तीन, तीन एक नम तीन, ये भी तीन से विभाजित होगा, तो तीन से इक्कीस, फिर सात से करेंगे एक बचेगा। अब एक सौ बासठ का करेंगे, सम संख्या तो दो से विभाजित करेंगे, दो अट्ठे सोलह, दो के नम दो, ठीक है। अब इक्यासी बचा तो इक्यासी सम संख्या नहीं है तो दो से विभाजित नहीं होगा।
दो के बाद कौन सी अभाज्य संख्या आती है? तीन। तो देखना तीन से विभाजित होगा कि नहीं होगा। तो इसको पहले ऐड कर लो, जोड़ लो, तो आठ एक नौ, तो नौ तीन के पहाड़े में आ जाता है, इसलिए इक्यासी भी तीन से विभाजित हो जाएगा। तो तीन से करेंगे, तीन का पहाड़ा पढ़ना है, आठ से ज़्यादा ना जाए, तीन दूनी छः, बाकी बचा आठ में से छः घटाओ, बाकी बचा दो, दो और एक इक्कीस, तो तीन सत्ते इक्कीस हो गया। ठीक, फिर तीन से हो जाएगा तो तीन नवा सत्ताईस, फिर तीन से हो जाएगा तो तीन बचेगा, फिर तीन से हो जाएगा तो एक बचेगा। अब जो सभी का अभाज्य गुणनखंड आया उसको हम गुणे के रूप में लिख लेंगे। तो एक सौ चौवालीस बराबर एक सौ चौवालीस का जो अभाज्य गुणनखंड आया यही है। तो इसमें दो कितनी बार है? एक दो तीन चार, दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, फिर तीन कितनी बार है? दो बार है, तो गुणे तीन गुणे तीन। उसी प्रकार 126 का जो अभाज्य गुणनखंड आया उसको गुणे के रूप में लिखेंगे और एक सौ बासठ का जो अभाज्य गुणनखंड आया उसको लिखेंगे गुणे के रूप में। अब लिखेंगे म.स.प बराबर, तो ये जो गुणे के रूप में लिखा हुआ कितने लाइन में है? तीन लाइन में लिखा हुआ है, तो तीनों लाइन में जो कॉमन होगा सिर्फ उसी को लिखेंगे हम। तो दो दो दो, ये कॉमन हो गया, उभयनिष्ठ है ये, तो इसको एक बार लिख देंगे। अब दो यहाँ पर है, इस लाइन में दो नहीं है ना, नीचे कहीं इधर भी पीछे दो है। अब सीधे क्या कॉमन होगा? तीन, तीन तीन और तीन, ये कॉमन हो गया, इसका एक जोड़ा बन गया, तो यहाँ पर लिख दिए हम, एक ग्रुप में ये हो गया। अब फिर गुणे यहाँ पर तीन तीन और तीन, ये तीनों तीन एक बार लेंगे। ठीक है, कोई जरूरी नहीं कि एकदम ऊपर से नीचे की ओर हो तभी हम काम करेंगे, आगे पीछे चाहे जहाँ हो बस उसका क्या हो, लाइन अलग अलग रहे। ठीक है, जैसे यहाँ पर दो सीधे सीधे कॉमन हो गया, तो ये नहीं कि मतलब यहाँ पर तीन यहाँ पर तीन तो यहाँ पर तीन हो तभी कॉमन हो, आपको यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ हो गया। ठीक है, तो म.स.प बराबर कितना आ गया? दो तिहाई छः, छः त्रिक अट्ठारह, म.स.प आ गया आपका अट्ठारह। अब अनुभाग सेकंड का पच्चीस नंबर सवाल, बीस तीस तथा पचास का मासा होगा, यानी बीस तीस और पचास का म.स.प आपको मालूम करना है। देखिए मैं फिर से बता दे रहा हूँ कि आपको सिर्फ जानना है कि मतलब जो गुणनखंड विधि है या भाग विधि है इसको कैसे लगाया जाता है, लेकिन जब पेपर में हो तो जो आपको सरल लगे उस विधि से लगाना है। ये नहीं कि जैसे यहाँ पर हम लगवा रहे हैं दोनों विधि वैसे पेपर में आपको करना है। पेपर में एक विधि से, चाहे जो जो आपको सरल लगे। तो अनुभाग सेकंड का जो 25 नंबर सवाल है, 20 30 50 का मासा ज्ञात कीजिए, तो हम किस विधि से लगाएंगे इसको? आज गुणन खंड विधि द्वारा, गुणन खंड विधि द्वारा म.स.प। ठीक है, तो पहले क्या करेंगे, सबसे पहले 20 30 50 का अभाज्य गुणनखंड, बीस कामा तीस कामा पचास का अभाज्य गुणनखंड।
तो पहले बीस का करेंगे तो बीस हमारा सम संख्या है तो दो से विभाजित होगा तो दो के नम दो दो ज़ीरो ज़ीरो। सम संख्या तो दो से करो, दो पंचे दस। अब पाँच हमारा सम संख्या नहीं है, दो के बाद आभास संख्या आता है तीन तो तीन से विभाजित नहीं होगा, तीन के बाद आता है पाँच तो पाँच से विभाजित हो जाएगा। तीस का करेंगे, दो से करो, पंद्रह आएगा, है ना? दो के नम दो, बाकी बच्चा एक और एक ज़ीरो दस, दो दो पंचे दस। अब दो पंद्रह हमारा सम संख्या नहीं है तो तीन से होगा ये, क्योंकि तीन से विभाजित हो जाता है पंद्रह तो तीन पच्चीस पंद्रह, अब किससे होगा? पाँच से होगा। अब पचास का करते हैं, सम संख्या तो दो से हो जाएगा, दो दूनी चार, पाँच से चार घटाओ, बाकी बचा एक एक ज़ीरो दस, दो पंचे दस। अब पच्चीस हमारा सम संख्या नहीं है तो दो के बाद आता है भाग संख्या तीन तो देखेंगे तीन से ये विभाजित विभाजित होता है कि नहीं। तो तीन से विभाजित कैसे जान पाते होता है कि नहीं? जो संख्या दी हुई है उसको आपस में हम जोड़ लेते हैं। अगर जोड़ने पर जो संख्या प्राप्त होती है वो तीन से विभाजित हो जाए तो दी गई संख्या तीन से विभाजित हो जाएगी। तो इसको जोड़ो, दो और पाँच सात, तो सात तीन से विभाजित नहीं होता है, इसलिए पच्चीस भी तीन से विभाजित नहीं होगा। तो क्या करेंगे, तीन के बाद कौन सी भाग संख्या आती है? पाँच, तो ये पाँच से विभाजित हो जाएगा। पाँच से विभाजित कब होता है? जब इकाई के स्थान पर या तो जीरो हो या तो पाँच हो। अब ये नहीं कि जैसे पचास दिया तो पहले पाँच से भाग कर लोगे, पहले आपको छोटी से छोटी अभाज्य संख्या से करना है, फिर उससे बड़ा अभाज्य संख्या, फिर उससे बड़ा अभाज्य संख्या, फिर उससे बड़ा अभाज्य संख्या, ठीक है। तो पाँच से करेंगे तो पचास पच्चीस, फिर पाँच से करेंगे तो पाँच के नम पाँच। अब बीस का जो अभाज्य गुणनखंड आया, दो गुणे दो गुणे पाँच, तीस का क्या आया, दो गुणे तीन गुणे पाँच, पचास का क्या आया, दो गुणे पाँच गुणे पाँच, ठीक। तो इसका जो म.स.प. होगा, जो अभाज्य गुणनखंड लिखे हैं हम, वो तीन लाइन में लिखे हैं, तो तीन लाइन में जो कॉमन होगा वही होगा, दो दो दो, ये दो कॉमन हो गया, गुणे पाँच पाँच पाँच, ठीक है, गुणे पाँच हो गया, बराबर हो गया दस। ऐसे ही आपको पूरा क्वेश्चन हल करना है। अनुभाग सेकंड का अठारहवां क्वेश्चन देखिए, लिखा है वह कौन सी सबसे बड़ी संख्या है जिससे चौरासी और एक सौ पाँच पूरी पूरी विभाजित हो जाए। तो जैसे पिछले बताए थे, लासापा जब पढ़ा रहे थे तो कहते जब छोटी से छोटी संख्या दिया रहेगा तो लासापा निकालना है, और यहाँ बड़ी से बड़ी संख्या दिया रहेगा तब म.स.प., यानी कि आपको चौरासी और एक सौ पाँच का म.स.प. निकाल देना, बस आपका आंसर आ जाएगा।
तो चलिए अब आप लोग होमवर्क नोट कीजिए। तो जिन बच्चों के बुक में अनुभाग फर्स्ट में ये पहला सवाल है, दो संख्याओं का महत्वपूर्ण संपर्क अड़तीस और उनका लघुत्तम संपर्क अट्ठानवे हज़ार एक सौ चौवन है। यदि एक संख्या पंद्रह सौ अट्ठावन है तो दूसरी संख्या होगी। तो जिसके बुक में ये क्वेश्चन है वो बच्चे अपना क्वेश्चन नोट कर लें, कौन कौन सा होमवर्क करना है उनको, यही आपको करके लाना है। साधित उदाहरण का पांचवा सवाल अनुभाग फर्स्ट का सवाल नंबर दो, नौ, सत्रह, सत्ताईस, तीस, चौंतीस। अनुभाग सेकंड का चार, बारह, अट्ठारह, पच्चीस। प्रयास कीजिए का नौ और पंद्रह, ठीक है। और जिन बच्चों के बुक में अनुभाग फर्स्ट में पहला सवाल, वह बड़ी से बड़ी संख्या जिससे यदि दो सौ अस्सी और बारह सौ पैंतालीस को भाग किया जाए तो शेषफल क्रमशः तीन और चार प्राप्त होंगे हैं। जिसके बुक में ये अनुभाग फर्स्ट का पहला ये सवाल है तो वो बच्चे नोट करेंगे कि कौन कौन सा सवाल आपको घर से करके लाना है। उनको करना है साधित उदाहरण का क्वेश्चन नंबर पाँच, अनुभाग फर्स्ट का क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर तेरह, क्वेश्चन नंबर तेईस, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, क्वेश्चन नंबर तीस, क्वेश्चन नंबर पैंतीस। अनुभाग सेकंड का क्वेश्चन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर बारह, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, क्वेश्चन नंबर पच्चीस। प्रयास कीजिएगा क्वेश्चन नंबर नौ और क्वेश्चन नंबर पंद्रह। अगर कोई भी क्वेश्चन आपको समझ में ना आए तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा कि कौन सा प्रश्न आपको समझ में नहीं आया, या आप फ़ोन कर लीजिएगा। और आपको अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।